Everyone, welcome to my channel. स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल Nursing Guidance में। तो आज हम लोग diabetes के बारे में देखेंगे। तो diabetes का मेनली टू टाइप्स होता है, diabetes insipidus और diabetes mellitus. तो देखिए diabetes insipidus के केस में क्या होता है कि आपका किडनी जो है वो आपका फ्लूइड को बॉडी में फ्लूइड बैलेंस नहीं रख पाता है, यूरिन आउटपुट इसमें इंक्रीज हो जाता है, ठीक है। और diabetes mellitus में क्या होता है कि आपका जो पेनक्रियास में जो बीटा सेल होता है वो आपका इंसुलिन प्रोडक्शन को प्रॉपर नहीं कर पाता है, इंसुलिन प्रोडक्शन आपका डिक्रीज हो जाता है, जिस कारण से आपका बॉडी में ग्लूकोज लेवल इंक्रीज हो जाता है, ठीक है। तो ये दोनों में डिफरेंस हुआ। तो आज हम लोग बेसिकली diabetes insipidus को डिटेल्स में देखेंगे। तो diabetes insipidus क्या है? It is an uncommon disorder that causes an imbalance of fluids in the body. ये एक देखिए इसको अनकॉमन बोला गया है कि कॉमनली क्या होता है कि किडनी आपके बॉडी में ऐसा ऑर्गन होता है जो आपके बॉडी में फ्लूइड बैलेंस को मतलब बैलेंस रखता है फ्लूइड को बॉडी में, ठीक है। लेकिन ये अनकॉमन तब हो जाता है जब किडनी उसको प्रॉपरली बैलेंस नहीं कर पाता है, ठीक है, इसीलिए इसको हम लोग अनकॉमन डिसऑर्डर बोलते हैं। It leads to produce large amount of urine and increases frequency of urination. इसमें क्या होता है कि आपका बॉडी जो है वो आपका मतलब किडनी आपका लार्ज अमाउंट में प्रोडक्शन करने लगता है यूरिन का, और जो यूरिनेशन का जो फ्रीक्वेंसी होता है वो भी इंक्रीज हो जाता है। नॉर्मली एक पर्सन जो पर डे जो यूरिन आउटपुट उसका होता है वो 500 ml से 2 लीटर होता है पर डे, लेकिन insipidus के केस में क्या होता है वो बढ़कर आपका 3 लीटर से 20 लीटर पर डे हो जाता है उसका फ्रीक्वेंसी, ठीक है, यूरिनेशन पास करने का। तो ये कैसे होता है? तो देखिए एक हार्मोन है जिसका नाम एंटी डाययूरेटिक हार्मोन हम लोग बोलते हैं, उसको अदर नेम उसका वेसोप्रेसिन भी है, जो कि हाइपोथैलेमस में प्रोड्यूस होता है। हाइपोथैलेमस में प्रोड्यूस होने के बाद ये पोस्टीरियर पिट्यूटरी में जाके स्टोर होता है, ठीक है। और उसके बाद जब किडनी को नीड होता है, जब आपका बहुत ज़्यादा फ्लूइड लॉस होने लगता है, तब क्या करता है, एडीएच वहां पर जाके किडनी में एक्ट करता है और वो प्रिवेंट करता है फ्लूइड लॉस को, मतलब ज़्यादा फ्लूइड लॉस होने से बॉडी से, ठीक है। ये आपका एडीएच ही है जो आपके बॉडी में जो किडनी है वहां पे जाके उसको बोलता है कि अब फ्लूइड लॉस नहीं करना है, तो किडनी उसके अकॉर्डिंग फ्लूइड लॉस को मैनेज करता है, बैलेंस करता है बॉडी में, ठीक है। तो एडीएच हार्मोन का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है हमारे बॉडी में। अब हम लोग देखते हैं टाइप्स ऑफ diabetes insipidus. तो टाइप्स में हम लोग को बेसिकली फोर टाइप्स आते हैं, central diabetes insipidus, nephrogenic diabetes insipidus, dysgenic diabetes insipidus और गेस्टेशनल diabetes insipidus, ठीक है। तो एक एक करके हम लोग इसके बारे में देखेंगे। तो देखिए जो सेंट्रल diabetes insipidus है ये क्या होता है, When damage to hypothalamus or pituitary gland results in decreased production and storage of ADH। देखिए इसमें क्या होता है कि जब आपका किसी भी ट्रॉमा या फिर कोई एक्सीडेंट वगैरह के कारण अगर आपका हाइपोथैलेमस में या फिर पिट्यूटरी ग्लैंड में आपका डैमेज हो जाता है तो वहाँ पे क्या होगा, एडीएच का प्रोडक्शन में आपका डिक्रीज होगा और स्टोरेज में भी आपका डिक्रीज हो जाएगा। तो इस कारण से क्या होगा कि वो किडनी को प्रॉपर अमाउंट में एडीएच नहीं दे पाएगा, उस केस में भी आपका diabetes insipidus का केस देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट आपका टाइप्स आता है नेफ्रोजेनिक diabetes insipidus. इसमें क्या होता है कि when kidney does not response to ADH, क्या होता है कि अगर किडनी में किसी तरह का प्रॉब्लम हो रहा है, जैसे किडनी फेलियर या किडनी डैमेज वगैरह कुछ हो जाता है, ठीक है, या फिर एक आपका medicine है लिथियम जो कि आपका बाइपोलर डिसऑर्डर में दिया जाता है, तो ये medicine भी आपका क्या करता है, किडनी का जो एक्टिविटी है उसको डिक्रीज कर देता है। तो इस केस में भी क्या होगा कि अगर आपका कोई भी आ, मतलब ये सब में से कोई भी अगर कॉज रहा तो उस केस में क्या होगा कि किडनी जो है वो एडीएच, एडीएच तो प्रॉपर अमाउंट में आपका सेंट्रल नर्वस सिस्टम से आएगा, ठीक है, लेकिन एडीएच उसको उसका किडनी उसको प्रॉपर रिस्पॉन्स नहीं कर पाएगा एडीएच को। क्यों? क्योंकि किडनी आपका प्रॉब्लम आ गया है किडनी में, तो इस केस में हम लोग diabetes insipidus का केस देख सकते हैं। नेक्स्ट है आपका डिप्सोजेनिक diabetes insipidus. तो इसमें क्या होता है कि देखिए आपका जो हाइपोथैलेमस होता है वो आपका थर्स्ट कंट्रोल भी का भी काम करता है, थर्स्ट को आपका कंट्रोल करता है। तो देखिए when thirst control centre does not work properly, ठीक है, जब आपका थर्स्ट कंट्रोल जो सेंटर है वहां पे किसी तरह का प्रॉब्लम हो जाएगा तो वो प्रॉपरली जब काम नहीं कर पाएगा तो उस केस में भी आपको diabetes insipidus देखने को मिलेगा। लास्ट है आपका गेस्टेशनल diabetes insipidus. इसमें क्या होता है कि it occurs during pregnancy, ये प्रेगनेंसी के टाइम ही आपका अकर होता है। प्रेगनेंसी के बाद जब चाइल्ड बर्थ हो जाता है तो ये अपने आप रिजॉल्व हो जाता है। ये क्यों होता है कि प्रेग्नेंट वोमेन में जो प्लेसेंटा होता है वो एक एंजाइम प्रोड्यूस करता है जिसको हम लोग बोलते हैं प्लेसेंटल ल्यूसिन एमिनोपेप्टाइडेज। ये क्या करता है, ये वैसोप्रेसिन का ब्रेकडाउन करता है और जिसके कारण क्या होता है कि आपका diabetes insipidus का केस प्रेग्नेंट वोमेन में भी देखने को मिलता है, ठीक है। अब चलते हैं हम लोग साइन एंड सिम्टम में कि उसका क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन मतलब साइन एंड सिम्टम क्या क्या है। तो देखिए सबसे बेसिकली जो मेन साइन एंड सिम्टम है वो आपका दो है। एक्सट्रीम थ्रस्ट आपको लगेगा जिसको हम लोग पॉलीडिप्सिया बोलते हैं। नेक्स्ट एक्सेसिव यूरिनेशन जिस टर्म को हम लोग पॉलीयूरिया बोलते हैं। फिर डिहाइड्रेशन होगा, मसल पेन होगा, बेड वेटिंग का केस देखने को मिलेगा कि नाइट में यूरिनेशन का फ्रिक्वेंसी ज़्यादा बढ़ जाता है diabetes insipidus में। वीकनेस होगा, डिजीनेस होगा, कंफ्यूजन भी हो सकता है। उसके बाद लॉस ऑफ कॉन्शियसनेस भी देखा जा सकता है। अब हम लोग देखेंगे इसका पैथोफिजियोलॉजी को, जिसको हम लोग पहले ही डिस्कस कर चुके हैं, बट हम लोग एक समरी देख लेते हैं। तो ड्यू टू इटियोलॉजिकल फैक्टर, ठीक है, एक तरफ आपका सेंट्रल diabetes insipidus का मैंने बनाया है और एक तरफ आप मैंने नेफ्रोजेनिक diabetes insipidus का बनाया है। तो आप लोग समझिए, ड्यू टू इटियोलॉजिकल फैक्टर क्या होगा, ADH does not produce enough, ठीक है, ये किस केस में होगा, सेंट्रल diabetes insipidus के केस में। तो अगर इनफ अमाउंट में बन ही नहीं रहा है तो क्या होगा, kidney does not regulate urination, क्योंकि किडनी को भी प्रॉपर अमाउंट में एडीएच नहीं मिल रहा है तो वो कैसे मैनेज कर पाएगा। तो इस केस में आप लोग को पोलीयूरिया देखने को मिलेगा, इंक्रीज यूरिनेशन, और क्या होगा, diabetes insipidus का केस होगा। सेकंड हम लोग देख लेते हैं नेफ्रोजेनिक में, तो क्या होगा कि एडीएच प्रोड्यूस इनफ और नॉर्मली, क्या होगा सेंट्रल नर्वस सिस्टम में तो एडीएच आपका प्रॉपर अमाउंट में बन रहा है, लेकिन क्या हो रहा है कि ड्यू टू किडनी प्रॉब्लम में इंटरफियर विद एडीएच एक्शन, क्या होगा किडनी में प्रॉब्लम है जिस कारण से वो एडीएच को प्रॉपर वो रिस्पॉन्स नहीं दे पा रहा है, इस कारण से पॉलीयूरिया का केस आ रहा है और फिर आपका diabetes insipidus का केस आपको देखने को मिल रहा है। अब चलते हैं इसके diagnosis पे। उसके लिए हम लोग हिस्ट्री कलेक्ट करेंगे पेशेंट से, फिजिकल एग्जामिनेशन करके देखेंगे, यूरिन एनालिसिस करेंगे जिसमें हम लोग यूरिन आउटपुट को चेक करेंगे कि उसके यूरिन आउटपुट कितना है पर डे। फिर हम लोग ब्लड टेस्ट करेंगे, तो ब्लड टेस्ट में हम लोग देखिए ग्लूकोज लेवल देखेंगे और एडीएच लेवल देखेंगे, ठीक है। दो चीज हम लोग को देखना है क्योंकि diabetes mellitus का जो केस है उस केस में भी आप लोग को पॉलीयूरिया मतलब एक्सेसिव यूरिनेशन का केस आप लोग को देखने को मिलेगा, ठीक है। तो हम लोग को बेसिकली देखना है कि अगर भी ब्लड में ग्लूकोज का लेवल ज़्यादा तो नहीं, अगर ग्लूकोज का लेवल ज़्यादा है तो वो diabetes mellitus में चला जाएगा, और अगर ब्लड में आपका एडीएच का लेवल कम है तो वो आपको पता चल जाएगा कि ये आपका diabetes insipidus का केस है और ग्लूकोज लेवल उसमें नॉर्मल ही रहेगा। लास्ट आपका वाटर डिप्राइवेशन टेस्ट, ये बहुत मेन टेस्ट है diabetes insipidus का। इसमें क्या होता है कि पेशेंट को कुछ देर तक या फिर कुछ घंटों के लिए पानी नहीं पीने के लिए बोला जाता है, मतलब उसको प्यासे रहने के लिए बोला जाता है, और उसके बाद हम लोग उसको उसका यूरिन आउटपुट को चेक करते हैं और एडीएच लेवल को चेक करते हैं, ठीक है। बेसिकली क्या होता है कि अगर पर्सन नहीं पानी पीता है, फ्लूइड इंटेक वो नहीं लेता है, तो उसके केस में उसमें क्या होता है कि यूरिन आउटपुट उसका कम हो जाता है, ठीक है। नॉर्मल केस में क्या होता है, यूरिन आउटपुट कम हो जाएगा और एडीएच का लेवल आपको बढ़ा हुआ मिलेगा, क्योंकि आपका एडीएच का लेवल आपको बढ़ जाएगा क्योंकि वो मैनेज करेगा और वो फ्लूइड लॉस को रोकेगा, ठीक है। लेकिन जब आपका diabetes insipidus का केस होगा उस केस में आप अगर फ्लूइड इंटेक नहीं भी ले रहे हैं फिर भी आपका यूरिन आउटपुट आपको बढ़ा हुआ मिलेगा, क्योंकि आपको पता है कि यूरिन उसमें लार्ज अमाउंट में प्रोड्यूस होते रहता है और इसमें आपके एडीएच का लेवल आपको डिक्रीज मिलेगा, तो आपको पता चल जाएगा कि आपको diabetes insipidus हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं management. तो management में पहले हम लोग मेडिकल management देखेंगे। तो सेंट्रल diabetes insipidus के केस में हम लोग डेस्मोप्रेसिन नाम का medicine यूज करते हैं, जो कि आपका मेंटेन करता है एडीएच का लेवल को, इंक्रीज करता है एडीएच का प्रोडक्शन को, ताकि किडनी को आपका प्रॉपर अमाउंट में एडीएच मिल सके और फ्लूइड का जो मेंटेनेंस है बॉडी में वो बन सके अच्छे से। नेक्स्ट आपका नेफ्रोजेनिक diabetes insipidus का केस में हम लोग इंडोमेथेसिन और एमाइलोराइड medicine दे सकते हैं, ठीक है।
लास्ट है आपका Nursing management. तो इसमें आपको आउट मतलब फ्लूइड इनटेक और आउटपुट को आपको मॉनिटर करना है, पेशेंट का वेट को मॉनिटर करना है, आईवी फ्लूइड आपको एज पर नीड आपको प्रोवाइड करना है, पेशेंट को एडमिनिस्टर करना है, मेडिकेशन जो प्रिस्क्राइब्ड है उसको आपको एडमिनिस्टर करना है। स्किन आपका ड्राई हो सकता है डिहाइड्रेशन वगैरह के कारण, इसके लिए उसको प्रॉपर स्किन केयर प्रोवाइड करना है और पेशेंट का और उसके फैमिली मेम्बर का प्रॉपर नॉलेज देना है diabetes insipidus के बारे में। तो ये था आपका diabetes insipidus. I hope आपको समझ में आया हो। अगर आपको समझ में आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।